आप देखरें वर्ड लीग एक्षिन यूट्योब चनल की वीडियो चलते हैं वीडियो का टाटल तो देखते हैं पर वीडियो पर देखते हैं जब 370 351 खत्म हुआ वहां के कुछ ऐसे दुकान चलते थे जो पाकिस्तान के इशारे पे चलते थे उन दुकानों को ताला लग गया जो आम इनसान है जो आम कश्मीरी है जिसने 35 सालों से बंबलास्ट देखे हैं मर्गुजारों को आबाद होते हुए देखा है आज अगर कोई बच्चा सवेरे निकलता है शाम को ये डार नहीं रहता है उसको कि क्या ये वापस आएगा ये नहीं आएगा आज माँ बाप को तसली है ये वापस आएगा बारज जोड़ा यातरा में आपने देखा अकि राहूल गांदे जंबोकश्मीर गए कहीं ऐस तो नियुकि बारज जोड़ा यातरा के बाद वहाँ इतनी महबथ बटी हो जंबोकश्मीर में कि सब कुछ सांथ हो गया थि बार एक पाकिस्तानी ये कियाता है कि अगर वजीराजम हेन नरंदर मोडी जी हमारा वजीराजम होता तो पाकिस्तान सचमुच एक नमर पर आजाता है क्या नाम है अब आप आप जाविद कुर्शी कहा रहने बालने रहे वाँ जम्भू कश्मीर से है है क्या लग रहे कि जमू कश्मीर में कैसा महौल चर रहा है मोधी के आने के बाद से जमू कश्मीर में अमन अमान है जो हमने 35 सालों से वहां अमन खोया था वो वजिराजम हिन नरंदर मोधी जी ने वापस लाया 2014 के बैद 2019 में जब 370 35 खत्म हुआ वहां के कुछ ऐसे दुकान चलते थे जो पाकिस्तान के इशारे पे चलते थे उन दुकानों को ताला लग गया आज हकीकतन में वहां पे जो कश्मीर हिंदोस्तान से गया था हाथ से चला गया था उस कश्मीर को वजिराजम हिन नरंदर मोधी जी ने वापस लाया बढ़ी बाद कहा रहा है है कि आर्टिकल 371 खटने के बाद से वहां के जो मुस्लिम हैं वो नाकुष चल रहा है मोधी सरकार से नाकुष वो चलते हैं जिनके दुकानों पे ताला लगा था जो गी की रोटी खाते थे, जो हिंडोस्तान से भी पैसे खाते थे पाकिस्तान से भी पाइसे का जो छे मन्त के लिए बंद रखते थे उनके बच्चे विदेशों में पढ़ते थे गरीब मारा जा रहा था जिनकी दुकान बंद होगे ना वो तो रोहेंगे ना जो आम इनसान है जो आम कश्मीरी है जिसने 35 सालों से बंबुलाष्ट देखे हैं मरगुजारों को आबाद होते हुए देखा है जिस मा और बाप का बेटा मार दिया गया है वो ही जानता है जब से 370 खत्म हुआ उसके बाद अमन का माहूल हुआ अमन चल रहा है और हर गली हो तरिंगा हो आर गली कोचे में चाहे गंटागर हो वहाँ पे भी हिंदोस्तान जिन्दाबाद के नहरे लगाते हैं अगर आपने देखा होगा 2019 के बाद आज तक जिमो कश्मीर बंद नहीं रहा है जिमो कश्मीर 24 गंटे खुला रह रहा है अगर आपने देखा होगा अभी G20 कुछ दिनों में हो रही है वहाँ पे पूरे कश्मीर जो आज सिरीनगर सिट पर वापस लाया है वापस लाया है अच्छी यह दो हजार चौदर के पहले जो कश्मीर जमो कश्मीर हुआ करता था आए दिन पत्थरबाजी आए दिन पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगते थे तुकड़े तुकड़े गैंग वहाँ पर एक्टिव थे तो 2023 चल रहा ह तो कितना परितन दिखाई दे रहा है वो गिनेचने लोग थे अगर आफ यह मानोगे वो दो या तीन या पांच परसंट थे और जो हुकूमत थी वहां की हुकूमत चाहे नेशनल की थी या पीड़ीपी की या और किसी की सरकार रहा करती थी उनको अपनी कुरसी बचाने के लिए हर एक की बोली बोलनी पड़ती थी इसलिए वो इस इस वा इन चीजों में काम्याब नहीं रहे जब सता बारतिया जंता पार्टी को मिली और फिर वजीर अजम ही नरंदर मोदी जी ने सरकार संबाली वजीर अजम बने उसके बाद जब 371 खत्म हुआ 2019 में उसके शाम आदमी हकीकतन आज अपने आपको सुरक्षा महसूस कर रहा है और आज अगर कोई बैचा सवेरे निकलता है शाम को यह डर नहीं रहता है उसको कि क्या यह वापस आएगा यह नहीं आएगा आज माबाप को तसली है यह वापस आएगा 30-35 साल पहले यह डर रहता था कि मैं कहां पे बेटूं कहां पे जाओं और शाम को सच मुच में इंसान नहीं आता था लाशी आ जाती अचा आप भी बात कर रह थी कि पहले जम्बू कश्मीर में बहुत बुरा हाल था लगे भारत जोड़ो यातरा में आपने देखा कि राहुल गांदी जम्बू कश्मीर ग इस साब थे, वजिर अज़ेम आज तक कांग्रेस का एक लेडर भी बाई रोड कश्मीर नहीं आया है एक एक इनकी रहुत तकरीब तो तकरीबन सतर साल रही है पंचाश साल रही है मगर आज तक बाई रोड एजा माहोल ली नहीं था वहाँ माहोल ही गड़बड था जब 307 खतम हुआ ऐसा माहोल बनाया गया वो वजीर अजम ही नरंदर मोदी जी ने ऐसा माहोल बनाया तब मुम्किन हुआ वो पैदल आया और जिस रोड से वो आया वहाँ पे 24 गंटे 24 गंटे भम बलास्ट होते थे 24 गंटे किसी की हम्मत नहीं थी वहाँ से क्रास करना मगर आज का दोर है ये बारतिया जंता पार्टी ने करके दिखाया मेरे ख्याल में राहुल जी को वजीर असमी नरंदर मोदी जी को मुबारक बात देना चाहे कि सतर सालों के बैद सतर सालों के बैद लाल चोक में उसने जंडा लहराया अपनी सरकार में नहीं अपनी अपनी सरकार में नहीं अपनी अपनी सरकार में नहीं जब इनकी हुकूमती तब लहराना था जब हुकूम सता में थे ही नहीं तो आज सता और किसी की है क्योंकि उस टाइम पे उनको तेरंगा लहर सब्सक्राइब क्याहिक्दी उसमित कि अपिसान की उन्युक्ताइय there जो़ता निकिला यह क्या चाहता है पाकिसान की हने ही आद है अगर आफ 2010 के बाइद पाकिस्तान की हर एक वेबसाईट कोड़ा चेक करोगे इनके मनशूर में जितनी भी पाकिस्तान की सायसी सायसी पार्टियां थी उनके मनशूर में होता था पहले मसले कश्मीर 2010 के बैद मनशूर चैंज हुआ किसी भी आप कोई भी वेबसाइट किसी भी पुलिटिकल पार्टी का मनशूर निकालो 2010 के बैद इस लकीर को हटाया गया आज आज नहीं है आज तो वो जब से 377 खत्म हुआ तो वो तो जहनी बुखला हट में है तो क्या लग रहा है आप तो इतनी मोदी की बढ़ाई कर रहे हैं मोदी अच्छा काम करा है लेकिन एक तरह विपक्ष पार्टियां एक हो गई है मोदी को हराने के लिए 24 में तो क्या लग रहा है 24 मोदी के लिए मुश्किल कड़ा हो देखो वोट तो जंता को देना है और वोट हिंदोस्तान की अवाम को देना है स्यासी लीडरों को वोट नहीं देना है वो वाकत फैसला करेग दो हजार चुबीस में जब एलिक्शन होगा जब एलिक्शन होगा तो सता में कौन होगा आपको ये याद रखना है इस हिंदोस्तान की खुश किसमती है कि ऐसा वजीर अजम हिंद मिला है ये खुश किसमती है अगर आज हिंदोस्तान एक नमबर पे है पूरे मिलकों में अ अगर पाकिस्तान में हर गली कोचे में चाहे आईवान हो चाहे पार्लिमेंट आईवान हो चाहे इसंबली आईवान हो वहां का हर लीडर हो बच्चा हो अगर आप हर एक यूटू को चेक करोगे हर एक पाकिस्तानी ये क्याता है कि अगर वजीर आजम हिन नरंदर मोदी जी हम वही आएगा हिंदोस्तान को चाहिए ऐसा सपूत हिंदोस्तान को अगर आपको नंबर वन बनाना है अगर हिंदोस्तान को आपको ताकतवर बनाना है तो ऐसा वजीर अजम चाहिए दरफूक नहीं चाहिए भाई पाकि अभी पक्षम दम नहीं है को राहूल गांधी हो गए इन्हों ने किया है ना इन्हों ने आज तक किया है आज के बैद इनको कभी इस पीम हावस में हिंदोस्तान की अवाम गुस्टे नहीं देगी बहुत बहुत धन्यवाज तो बात मत करें आप बताइए ना आप बता कि अभरवाजी बंद हुई है बागी हालाद वही है जो वहां पे थे बंद होनी के वज़ा है बंद होनी के वज़ा यही है ना जब इनसान को दिमाग आता है कि मेरी ग्रोफ कहां की ओर है जितना पीस्फूल है आर्टिकल 370 के बाद लोगों ने बोला ने अब हमें भी करना चाहिए उस वज़ा से अब हालाद पीस्फूल है चोबीस में क्या लग रहा है क्या हालत करेंगे चोबीस में तो ऐसे लग रहा है जो अपोजिशन है सारे यूनाइट हो गया एक साथ तो बहुत कड़ी फाइट रहेगी टफाइट रहेगी प्याम एलिक्शन के लिए भीष्ण केजडिवाल भी है एक वक्त केजडिवाल भी है एक वक डराहूल गांधी भी है आने वाला वाक देखोगे आप यूथ कस्ओ यूथ का पीम होगा उन्हां भी एक तो जी वीडियो इख अटम टाटल बडे शहांदर वीडियो थी जे वह को मुलाना साब थे सुथ कि उन्हेंने बड़ी इची बाते हैं कि फ्रीविक लड़का भी आया खाया पर इस सुफी साथ भी वाते पर बात करें कि कि दोज़ेट्रोफीस का जो एलक्षन वो कौन जीतेगा उसके बाद उन्हें हलफ पूची का किश्मीर के अरत कैसे 370 के बाद तो यह किरे तक माँ खुद किश्मीर सा रहा हूं जिन माँ को पहले डर होता था था पतने शाहूं को मारा बेटा गर पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा वह माँ आज पुष्ट हैं कि आज उनके बेटों को पूर मत पूर इतमाद है कि मारे बेटे फिजिकली अगर नेजली में अमीद होती ही तो इंक उमीद होती है वह जब पहुँछेगा पहले कि माहों को डरी लगा रहा था था तो पथा हमारे बेटे को पहुंचेगे तो यह था पूर कि इस वीडियो वीडियो उत्रोंड रहलिए को अगर तो इस आप रही दो अगर तो आईसा खीकत में करश कि बाई एक जलूस निकला आया है जो पश्मीरी है उन पर आंसू गया है से यालाटी चार्ड किया गया है काफी टाइम हो गया मैंने आया है अब जा कोई वीडियो नहीं देखी कोई ऐसी बादनी यूट्यूब पर भी नहीं देखी मुझे लगता है कि आप यडिया ना वो दूसरा अरबा इस्टमाल किया है दूसरे अरबाह इस्तोमाल किया है कि उनको तलीयम दी जा रही है वहां पे उनको त्माम सहुलबंन दी जा रही है वो जो बेसिक उनकी जरूरिया थी वो उनको फराम की जाती है और आप ये वीडियो भी नहीं आती कि हमें पाकिस्तान का इसा पढ़ना है या हमें अज़ाद होना है ये काफ़ी टाइम हो गया मैंने कभी नहीं देखी और नरेंदर मोदी की बात उन्होंने की तो नरेंदर मोदी वाके इडिया के लिए बहुत एक जबर्दस लीडर है और कई पाकिस्तानी भी बनाते बुद मैं भी चाहता हूँ कि एक अच्छा लीडर होना चाहिए पाकिस्तान में जैसे नरेंदर मोदी है जो अपने मुलब के साथ कम अज़कम मुखलस होई अपने मुलब को वहां एक पीक पे लेकर चला गया है जहां पे एक अच्छे लीडर को ले जाना चाहिए तो कोशिश अच्छी का रहे हैं किश्मीरियों के साथ भी वो पहले थी का जो भी अलाग थे काफी टाइम पहले थे लेकर अब जो हम तो कोई वीडियो पे आज अब जो चैनल देखते हैं वोईंधिया के अपनी जो ने लाजमी यह बात कऊछी आघारी आपने यह कुछ वीडियो ने वीडियो की ने भी आख चाहिती ती पाकिस्तान के पाकिस्तान ने किसी भी इतनी मुझे टाइम होगा, सियासत की बाते हैं, तक्रीरें सुनते हुए, मैंने आज तक किसी पाकिस्तानी लीडर को ये कहते हुए ने सुना कि आओ एडिया वालो, हमारे साथ लड़ो, मंगाई के खिलाफ, इंफलेशन के खिलाफ, बेरोजगारी के खिलाफ, अब हम अपने गरीबों को उठाते हैं, आपस में मेल बांट कर, बैठ कर, ये एक पीडर मैंने देखा है जो लुड़ीद्रा बोती है, जिसमें का हाओ पाकिस्तानी हो, हमें लड़ना चाहिए मंगाई के खिलाफ, अपने मुलकों के खिलाफ, बुर जो हलाथ, उनके खिलाफ, बड़ा चीबात बाता हूँ, बेरोज़ बात करता हूं, मैं वीड़ी के वीड़ी के जैदा होते हैं, तो अज देखले हैं, ने बीड़ी जीड़ी मुलकी में तुबारा होगी तो तुम्हें मानता हूं, क्श्मीर के आप कहा रहे हैं कि वहां पर मुस्लमानों के साथ जो अकावन कीया जाता है, वह पहले से वित्तर हो गया, पहले जहें अनके लन अधर वाई पेरे से फर्क है वो पत रहा हो वो तर वो बाई अकौंटर नहीं कह रहा था उसने दाट भाई बंद हो गया है उधर अमन है उधर फूर अमन है वो फुद मान रहा है अधर माना दी तुम क्या कर दो है अम्हें पता भी मस्लमानों के साथ जो कश्मिर इस time भी हो रहा ह। वह पता ही है सारा उर में खाड़ा ह। विडियो देखा दो हम इस वीडियो दिखा दो हमें जहां जाता है। असलिए असलिए नद लगा किश्मीरी रात को अश्मीर को शाहत है ये विर्मिन आप पर तरंगे इस बात निशान देखिता हैं इसमें की अमान आप मजलब को ख़गा दिली है तो ये वाकी ही आप ठीक हैं तो उसने आज हैं से कसम उटाबर का हमारे सर पर गोली रख कर अगर अमरे के सामने कुछ भी बोलेंगे पहरे कर से तो आपको शोट अफ कर दिया जाएगा आपको खांदान में से विक्रणा दिया जाएगा आपको नदर्का स्टूड़ है छोड़ा जाक। मैं मरी बास सोने हैं मैं तो निवर्शन ओर आप मुझे पहरी हैं अधर करें गर्रॉस्ट करूँगा है तो इंक कर Leia आप लाइभ मन верх चाहिं। लेसे विडियो और स्क्रानी प्रबिल्डियो भी उसकेम लें doing जो कि उसने के उसे पूछ है आप किस अरिया यह किया मत्लू हो रहा। आप अपनी मस्साहल बताएं, अगर वो कहा दे, हमारे गंपॉइंट पर यह बात कहा दो प्रिर भी वो सच्छा, अगर वो कहा दी यह तो ऐसी बात नहीं है, मैं वैसे कर दी है, अगर वो ऐसी ना को तो फिर आपकी सिजा क्या है? युके छुपे बेचारे ने वो बात करते हुगे सुदे अपो को इसको वादल हैं, और पूरी इंडिया गवर्मन्न को देंग़ को देने को पर लकॉसमार को उसको मार दें वह आता है, जुसके अदर पच्छाई हो को दार नहीं लता है. जिसके अदर सुच अदर पर्राआ वाकिसाब डर गया है। यह जो चोड़े हो डर के चोड़े है। और शृषे शरीफ को कि अगर वह को जाते हैं, जो अगर जाते हैं, जे मैं अंदर पाह होता है। मर जाते हैं मुर्णा सब्सक्राइब करते हैं कि दार्णी होता है तो थे जिए अर्फ भी ज़िये अज़ाज़त अलागा